नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका जॉब विथ पीडी के इस ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पे। दोस्तों आज इस क्लास के माध्यम से हम अपने सेकंड चैप्टर की एक्सरसाइज 2.2 करेंगे। पिछले क्लास में हमने एक्सरसाइज 2.1 कंप्लीट कर ली है। अगर आपने वो क्लास नहीं देखी है तो उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप वहां से फर्स्ट एक्सरसाइज जरूर देख लेना, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों अगर आप हमें फेसबुक पेज पे ज्वाइन करना चाहते हैं तो फेसबुक पेज का नाम है जॉब विथ पीडी के नाम से आप हमें फेसबुक पे भी ज्वाइन कर सकते हैं और टेलीग्राम का भी नाम है, टेलीग्राम चैनल का नाम है जॉब विथ पीडी, तो आप हमें टेलीग्राम और फेसबुक पे आप ज्वाइन जरूर कर लेना। तो दोस्तों आज की क्लास शुरू करें इससे पहले अगर आपको क्लास पसंद आए तो आप इसे लाइक और शेयर है जरूर कर देना। तो एक्सरसाइज 2.2 का क्वेश्चन फर्स्ट आपके स्क्रीन के ऊपर दिया गया है। क्वेश्चन इस प्रकार है कि निम्नलिखित पे बहुपद पाँच एक्स माइनस चार एक्स की पावर दो, ठीक है, प्लस तीन के आपको मान ज्ञात करने हैं। किस किस पे करने हैं, एक तो आपको x बराबर जीरो पे करना है, फिर आपको x बराबर माइनस एक पे करना है और फिर आपको x बराबर दो पे करना है, ठीक है। तो दोस्तों ये आपको बहुपद दिया गया है। पहले सबसे पहले आपको क्या करना है कि जो भी आपको बहुपद दिया गया है उसको आपको क्या करना है, पी एक्स बराबर लिख देना है। पी एक्स बराबर इस बहुपद को हम लिख लेंगे। तो बहुपद दिया गया है पाँच एक्स माइनस चार एक्स की स्क्वायर प्लस तीन, ये आपको बहुपद दिया गया है, हमने कुछ नहीं किया, इसे हमने क्या किया पी एक्स के बराबर इसको रख लिया है। अब आपको क्या करना है, फर्स्ट के अंदर क्या करना है, आपको x की वैल्यू जीरो रखनी है, यानी जहां जहां पे भी आपको x दिखाई दे रहा है वहां वहां पे आपको जीरो रख देना है। सेकंड में आपको एक रखना है, माइनस एक, जहां जहां भी x दिखाई दे रहा है वहां वहां माइनस एक रख दीजिए। और जहां आपको इसमें क्या करना है, तीन में क्या करना है, x बराबर दो रखना है, यानी जहां जहां भी आपको x दिखाई दे रहा है वहां पे आप दो रख लीजिए। तो सबसे पहले हम फर्स्ट सोल्व करते हैं। फर्स्ट में हमें क्या करना है, x की वैल्यू हमें क्या रखनी है, जीरो रखनी है, ठीक है। तो p x की वैल्यू हमें क्या रखनी है, जीरो रखनी है, हमने जीरो रख दी। फिर आपका क्या दिया गया, पाँच, x की जगह हम क्या रखेंगे, जीरो माइनस चार एक्स की जगह जीरो, फिर स्क्वायर प्लस तीन। अब जो वैल्यू गुणा हो रही है उसे गुणा कर देंगे, ठीक है। पाँच का गुणा जीरो से करेंगे तो ये आपका कितना हो जाएगा, जीरो, माइनस का सिंबल माइनस जीरो की स्क्वायर का मीन्स जीरो, जीरो का गुणा चार से होगा तो फिर ये आपका जीरो हो गया, और प्लस आपको कितना दिया गया, तीन दिया गया। यानी इस पद का जो बहुपद है इसका x बराबर जीरो पे मान कितना आ रहा है, x बराबर जीरो पे इसका मान आया है तीन, ठीक है। ये इस बहुपद का x बराबर जीरो पे मान आया है। ये तो आपका दोस्तों फर्स्ट हो गया। आपको क्या करना था, जहाँ पे भी x दिखाई दे रहा था वहां पे हमने x रख दिया। फिर पाँच का गुणा जैसे हमने जीरो से किया जीरो, फिर ये भी जीरो, हमारा शेष कितना रहा, तीन रहा। तो यानी p बराबर हमने जब जीरो रखा इस बहुपद में तो मान कितना मिला हमें, तीन मिला। इसी प्रकार हम क्या करते हैं, माइनस एक रखते हैं, ठीक है। इस बहुपद में हम क्या करते हैं, माइनस एक रखते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले माइनस एक रख रहे हैं, तो यानी हम क्या करेंगे, p x की जगह हमने क्या रखा है, माइनस एक रखा है, तो ये दोस्तों आपका क्या हो जाएगा, माइनस एक रख दिया, ठीक है। आगे बराबर का सिंबल बराबर लगाया, पाँच की जगह पाँच रखा, x की जगह हम क्या रख रहे हैं, माइनस एक रख रहे हैं, ठीक है, माइनस चार, फिर x की जगह एक, इसके ऊपर हमें दी गई स्क्वायर, फिर आपका रख दिया हमने प्लस तीन, ठीक है। अब जो वैल्यू गुणा हो रही है उन्हें हम गुणा कर देंगे, जैसे कि माइनस का गुणा पाँच का गुणा माइनस एक से होगा तो ये कितना हो जाएगा आपका माइनस पाँच हो जाएगा, फिर माइनस का सिंबल हमने माइनस लगा दिया, फिर आपका चार का हमने चार रख दिया। दोस्तों ये स्क्वायर है वो किस पे है, माइनस एक पे है। माइनस एक की स्क्वायर का मीन्स क्या होता है, माइनस एक का गुणा माइनस एक से होगा तो माइनस से माइनस ये कैंसिल आउट होकर कितना हो जाएगा आपका प्लस हो जाएगा, और एक का गुणा एक से होगा तो मान कितना आ जाएगा, एक आ जाएगा। यानी एक्स स्क्वायर का मान कितना आ गया दोस्तों, एक आ गया। जब एक का गुणा हम चार से करेंगे, इसकी जगह कितना होगा, एक आ गया। यानी आगे हमें क्या करना है, चार का गुणा एक से करना है, तो चार का गुणा एक से करेंगे तो मीन्स क्या आपका चार का चार आ जाएगा, और ये आपका क्या इसका होगा, माइनस का चार ही रहेगा। आगे आपको कितना दिया गया, प्लस तीन दिया गया, तो हमने प्लस तीन रख दिया। अब माइनस माइनस की संख्या जुड़ जाएगी, तो माइनस का चार माइनस का पाँच है और ये माइनस का चार है, तो ये कितना हो जाएगा दोस्तों, माइनस का नौ हो जाएगा, और ये कितना आपका प्लस का तीन है। तो अब आंसर कितना आ जाएगा दोस्तों, ये आपका किसका बचेगा, माइनस का छः बचेगा। यानी p बराबर माइनस एक पे इसकी वैल्यू कितनी आ रही है, माइनस की छः आ रही है। इस बहुपद की जीरो पे वैल्यू कितनी आ रही थी, तीन आ रही थी, माइनस एक पे इस बहुपद की वैल्यू कितनी आ रही है, माइनस छः आ रही है। इसी प्रकार हमें चेक करके बताना है कि दो पर इसकी बहुपद की वैल्यू कितनी आ रही है, ठीक है। तब हम क्या करेंगे, x के बराबर हम क्या लिख लेंगे, दो लिख देंगे। जहां जहां पे भी हमें x दिखाई दे रहा है वहां वहां हम क्या रखेंगे, दो लिख देंगे। तो इसका थर्ड है x बराबर दो, तो p ये यहाँ पे x की जगह आपका दो हो गया, फिर पाँच का गुणा x की जगह दो लिखेंगे तो यानी दो से होगा, फिर माइनस चार दो की पावर दो हो जाएगी, फिर आपका कितना है प्लस का तीन हो जाएगा। पाँच का दो का गुणा पाँच से होगा तो ये कितना हो गया आपका दस, फिर माइनस का सिंबल हमने माइनस लगा दिया। दो की स्क्वायर दोस्तों कितनी होती है, दो की स्क्वायर का मीन्स होता है चार, चार का गुणा चार से होगा तो कितना हो जाएगा आपका यहाँ पे सोलह, और आपको प्लस में कितना दिया गया है, तीन दिया गया, ठीक है। दस भी प्लस का तीन भी प्लस का, तो यानी प्लस का तो मान यहाँ पे कितना है तेरह है, और माइनस का क्या आपका सोलह है, तो ये आपका प्लस का तेरह माइनस का सोलह, तो मान बचेगा तीन, वो किसका बचेगा माइनस का, तो यानी p बराबर दो पे इस बहुपद की वैल्यू कितनी हो जाएगी, माइनस तीन होगी, ठीक है। ये दोस्तों आपका फर्स्ट क्वेश्चन था, काफी इजी था, हमें कुछ नहीं करना है, जहां जहां पे भी हमें एक्स दिखाई दे रहा है वहां वहां पे हमें क्या करना है, इस एक्स की है वो वैल्यू रखनी है। तो ये दोस्तों आपका फर्स्ट क्वेश्चन हो गया।
दोस्तों क्वेश्चन नंबर दो है आपकी स्क्रीन के ऊपर इस प्रकार दिया गया है कि निम्नलिखित बहुपदों में से प्रत्येक बहुपद के लिए P0, P1 और P2 आपको ज्ञात करना है। आपको चार बहुपद दिए गए हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको क्या करना है दोस्तों, एक बार तो इनका मान वो जीरो रखना है, फिर एक रखना है, फिर आपको दो रखना है। जिस प्रकार हमने फर्स्ट क्वेश्चन किया था वहाँ पे तो हमें एक ही बहुपद दिया गया था और हमने तीन मान वहाँ पे निकाले थे, ठीक है। यहाँ पे हमें क्या दिया गया, चार तो बहुपद दिए गए हैं और प्रत्येक का मान हमें तीन तीन बार निकालना है, यानी एक बार जीरो निकालना है, फिर एक बार एक पर निकालना है, फिर आपको एक बार दो पे निकालना है, ठीक है। तो दोस्तों सबसे पहले हम फर्स्ट बहुपद है ना, इसकी बात कर लेते हैं। फर्स्ट आपका पी वाई, फिर आपको दिया गया y square minus y plus एक। तो दोस्तों सबसे पहले क्या करते हैं, इसका मान हम कितना पर निकालते हैं, जीरो पे निकालते हैं, यानी यहाँ पे हम क्या रखेंगे, जीरो, ठीक है। पी जीरो की वैल्यू निकालते हैं, ठीक है। तो यानी यहाँ पे हम क्या करेंगे, वाई की जगह जीरो रख रहे हैं, तो यानी प्रत्येक मान वो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, यानी जीरो की स्क्वायर माइनस जीरो प्लस एक। तो यानी पी जीरो पे मान आपका कितना गया, यानी वाई की जगह जब हमने जीरो रखा तो हमारा मान कितना आ रहा है, एक आ रहा है, ठीक है। हमें क्या करना था, पी जीरो करना था, यानी पी के बाद में जो भी है वहाँ पे हमें क्या करना है, जीरो रखना है। तो यहाँ पे क्या वाई है, तो हम क्या करेंगे, वाई की जगह जीरो रख देंगे। वाई की जगह जैसे जीरो रखेंगे ये आपका जीरो हो जाएगा, ये भी जीरो हो जाएगा, और क्या बचेगा आपका, प्लस एक बचेगा, यानी पी जीरो पे ये वैल्यू कितनी हो जाएगी आपकी, एक हो जाएगी। इसी प्रकार हम चेक करते हैं पी एक पे, ठीक है। पी वन पे इसका हम चेक करेंगे तो यानी हम क्या करेंगे, पी वन, ठीक है, वन हमें कहाँ पे रखना है, जहाँ जहाँ पे भी वाई है हम वहाँ वहाँ क्या कर देंगे आपका वन रख देंगे। तो यहाँ पे क्या है आपकी वाई स्क्वायर है, तो यानी यहाँ पे वन की स्क्वायर हो जाएगी, फिर आपका माइनस वन प्लस वन हो जाएगा। वन की स्क्वायर का मीन्स क्या होता है दोस्तों, वन होता है, माइनस और ये आपका क्या हो जाएगा प्लस, इससे ये कट गया तो मान कितना बचा आपका, वन बच गया, यानी पी वन पे इस बहुपद का मान कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा, ठीक है। दोस्तों इस बहुपद का हम क्या करें, पहले तो हम क्या करें, जीरो पे मान निकाल रहे हैं, यानी कि जो चर दिया गया है उसकी जगह हम जीरो रखें तब हमें क्या मिलेगा। फिर हमने चेक किया, अगर हमने ए रखते हैं, जो चर है इसकी जगह अगर हम ए रखें तब हमें मान क्या मिलता है। अब हम चेक करें कि इस चर की जगह अगर हम मान दो रखें तब हमें क्या प्राप्त होता है। तो चलिए हम दो रख के भी चेक कर लेते हैं। हम क्या करते हैं, पी की जगह हम क्या करते हैं, दो रखते हैं। जैसे हम दो रखेंगे तो यानी जहाँ जहाँ वाई है वहाँ वहाँ हमें क्या रखना है, दो रखना है। तो फर्स्ट आपका क्या हो जाएगा, दो की स्क्वायर, फिर आपका माइनस दो, फिर आपका कितना प्लस एक। दो की स्क्वायर का मीन्स कितना, चार, फिर माइनस दो, फिर आपका प्लस एक, ठीक है। ये चार प्लस का, ये भी प्लस का आते हैं, यानी पाँच तो प्लस के हो जाएंगे, दो माइनस के होंगे, तो आंसर कितना आ जाएगा इसका, तीन आ जाएगा। यानी कि इस बहुपद में अगर हम चर यानी y है चर, तो अपना यहाँ पे y की जगह अगर हम दो रखेंगे तो हमें मान कितना मिलेगा, तीन मिलेगा। अगर y की जगह हम एक रखेंगे तो हमें मान कितना मिलेगा, एक मिलेगा। और अगर हम इस चर में जीरो रखेंगे, ठीक है, y की जगह हम क्या करेंगे, जीरो रखेंगे, तब भी हमें मान कितना मिलेगा, एक मिलेगा। तो ये दोस्तों आपका क्या हो गया, फर्स्ट का आंसर हो गया, ठीक है। इसी प्रकार हमें सेकंड का बताना है, इसी प्रकार हमें थर्ड का बताना है, इसी प्रकार हमें फोर्थ का बताना है, ठीक है। तो हम अपना सेकंड है उसे सोल्व करते हैं। सेकंड में हमें क्या दिया गया, चर है वो दोस्तों टी दिया गया है, ठीक है। चर से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, चर चाहे आपका एक्स हो, चाहे वाई हो, चाहे जेड हो, चाहे टी हो, चाहे पी हो, कोई भी आपका चर हो, ठीक है। तो सेकंड में हमें पी टी बराबर दिया गया है दो plus t plus two t square minus t की क्यूब। पहले हमें क्या करना है, टी की वैल्यू जीरो रखनी है। जैसे हम जीरो रखेंगे यानी टी की जगह अपना क्या हो गया, जीरो हो गया। तो जहाँ जहाँ पे भी टी है वहाँ वहाँ पे आप जीरो रख दीजिए, तो आपका कितना हो जाएगा, दो, टी की जगह जीरो रख दिया, दो, टी की जगह हमने जीरो रख दिया इसकी स्क्वायर, और इस यहाँ पे अभी हमने जीरो रख दिया इसकी क्यूब। आगे इसको सोल्व करेंगे, ये आपका कितना होगा, दो प्लस जीरो का गुणा दो से ये भी जीरो, ये भी जीरो, यानी आगे के मान कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। और ये जीरो है, जीरो के अंदर हम दो ऐड करेंगे तो आपका आंसर कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा। यानी कि इस बहुपद के अंदर हम जो चर टी है, टी का मान अगर हम क्या कर दे, जीरो कर दे, तो इस बहुपद का मान कितना मिलेगा हमें, दो मिलेगा। इसी प्रकार हम क्या करते हैं, चर टी की जगह हम क्या करते हैं, एक रखते हैं। चलिए एक रख के हम ट्राई कर देते हैं कि इसका मान हमें कितना मिलता है। तो दो का हम क्या करेंगे, दो रख लेंगे। फिर हमें टी की जगह क्या रखना है, एक रखना है, एक रख लिया। आगे दो का गुणा किससे होगा, टी, टी की जगह हमें क्या रखना है, एक रखना है। तो ये देखिए एक की स्क्वायर, फिर माइनस, और टी की जगह एक, इसकी क्या हो जाएगी आपकी क्यूब हो जाएगी। तो दो और एक कितना हो जाएगा आपका, तीन हो जाएगा, प्लस एक की स्क्वायर मीन्स एक होगा, एक का गुणा दो से होगा तो ये आपका दो हो जाएगा। यहाँ पे माइनस एक की क्यूब है, ठीक है, एक की क्यूब का मीन्स क्या होता है आपका, एक ही होता है, ठीक है। तो ये आपका कितना हो जाएगा, तीन और दो पाँच, पाँच में से एक घटेगा तो मान कितना आ जाएगा, चार आ जाएगा। यानी पी वन पे इस बहुपद की वैल्यू है कितनी हो जाएगी, चार हो जाएगी। इस बहुपद के अंदर अगर आप चर की जगह एक रखेंगे तो हमें मान कितना मिलेगा, चार मिलेगा, ठीक है। इसी प्रकार अब हमें क्या करना है, दो रखना है। चलिए हम दो रखते हैं, चर की जगह हमें क्या रखते हैं, दो रखते हैं। तो यहाँ पे दो का आपका दो आ जाएगा, ठीक है। चर की जगह हमने टी की जगह दो रखा तो ये दो हो गया, फिर आपका दो, ये आपकी दो की स्क्वायर, ये लीजिए दो की स्क्वायर, और फिर आपकी क्या है ये दो की क्यूब। तो दो और दो कितना हो जाएगा आपका, चार हो जाएगा। दो की स्क्वायर का मीन्स चार, चार का गुणा दो से आपका आठ माइनस, और दो की क्यूब यानी कितना होगा आपका, आठ होगा। आठ से आठ ये कैंसिल आउट हो जाएगा तो मान कितना बचेगा, चार बचेगा। यानी हमने जब इस चर के जगह, इस चर टी की जगह हमने दो रखा तो इस बहुपद की वैल्यू हमें कितनी मिल रही है, चार मिल रही है। तो हमें निकालना था कि आपको एक बार तो जीरो रख के मान निकालना था, फिर एक रख के मान निकालना था, फिर हमें दो लिख के मान निकालना था। तो जीरो पे मिला हमें दो, ठीक है, एक पे मिला हमें चार, और दो पे भी हमें कितना मान मिला है, वो भी आपका चार मिला है। इसी प्रकार हम इसमें चेक करते हैं।
इसका तीसरा है, अगर दोस्तों आपको क्लास पसंद आती है तो आप नीचे कमेंट में यस जरूर करें, साथ ही साथ ही क्वेश्चन आंसर आप खुद है वो सोल्व करते हुए चलें, इनका आंसर भी आप हमें कमेंट करते हुए जरूर चलें, ठीक है। बाकी अगर आप चैनल पे पहली बार पधारे हैं तो चैनल को आप सब्सक्राइब भी कर लीजिए। अब हमें क्या करना है, इस x की जगह पहले क्या करना है, जीरो रखना है। तो चलिए हम p zero पे ही चेक कर लेते हैं। जीरो पे हम चेक करेंगे तो इस चर की जगह जीरो और जीरो की क्यूब का मीन्स क्या हो जाएगा, जीरो, यानी p zero पे इस बहुपद का मान है वो कितना होगा, जीरो होगा। चलिए p one पे हम चेक कर लेते हैं, यानी कि इसके जगह हम क्या रखेंगे, वन रखेंगे। वन की क्यूब का मीन्स क्या आपका वन है, तो यानी p one पे इस बहुपद की वैल्यू कितनी होगी आपकी, वन हो जाएगी। इसी प्रकार हम दो पे चेक कर लेते हैं, यानी इस चर की जगह हम दो रखते हैं। हम जैसे ही दो रखेंगे तो ये मीन्स क्या हो जाएगा, दो की क्यूब, दो की क्यूब का अर्थ कितना होता है, आठ, यानी दो है वो खुद से कितनी बार गुणा होगा, पावर तीन है तो यानी खुद है वो कितनी बार गुणा होगा, दो बार गुणा होगा, चार दो आठ, तो इसका मान कितना हो जाएगा आठ, और किसके बराबर है, पी टू के बराबर। यानी इस बहुपद में हमने जब दो रखा तो हमें मान कितना मिल रहा है, आठ मिल रहा है। ये दोस्तों आपका क्वेश्चन नंबर इसका तीन हो गया। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट की तरफ, आपका क्वेश्चन नंबर चार है। क्वेश्चन नंबर चार में आपको क्या करना है कि जहां जहां पे भी आपको ये x दिखाई दे रहा है, हमें क्या करना है, x की जगह इसकी वैल्यू रखनी है। जहां जहां पे भी आपको x दिखाई दे रहा है वहां वहां पे इसका आपको मान रख देना है। इसके अलावा दोस्तों पहले आप अगर इसको हल भी करना चाहते हैं ना, हल भी कर सकते हैं। कैसे, पी एक्स बराबर हमें दिया गया है एक्स माइनस वन और एक्स प्लस वन, ठीक है। ये दोस्तों एक फॉर्मूला मैंने बताया था ए माइनस बी और ए प्लस बी वाला, इसको हम क्या लिख सकते हैं, A square minus B square भी लिख सकते हैं। तो यानी आपका क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर माइनस एक। अब आपको क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ एक्स में वैल्यू पुट करनी है। आप चाहें तो यहाँ पे भी डायरेक्ट वैल्यू पुट करके इनका मान निकाल सकते हैं, आप चाहें तो आप यहाँ पे भी इस जगह भी यहाँ पे डायरेक्ट वैल्यू रख के इसका मान निकाल सकते हैं। तो चलिए अब मैं आपको वहीं से बता देता हूँ, ठीक है। यहाँ से दोस्तों अगर आप x का मान इसमें जीरो रखेंगे, ठीक है, p zero पे हम बात करें तो p zero पे हम बात करेंगे तो यहाँ पे मान कितना जीरो, फिर माइनस एक, यहाँ पे भी जीरो और प्लस एक, यह किसका हो जाएगा दोस्तों माइनस एक, ये आपका क्या बचेगा गुणा के अंदर प्लस एक बचेगा। माइनस एक का गुणा प्लस एक से होगा तो मान कितना आएगा माइनस एक, तो यानी पी जीरो पे इसकी वैल्यू कितनी आ रही है माइनस एक आ रही है, ठीक है। इसी प्रकार दोस्तों आपको क्या करना है, पी वन पे चेक करना है। पी वन पे चेक करेंगे तो यहाँ पे कितना दोस्तों वन, फिर आपका माइनस वन, एक्स की जगह में क्या करना है वन रखना है, ठीक है। तो ये आपका वन और ये आपका कितना हो जाएगा वन, ठीक है। वन में से वन घटेगा तो ये जीरो, जीरो का गुणा दो से होगा तो आंसर कितना आ जाएगा आपका जीरो, यानी पी वन पे इस बहुपद की वैल्यू कितनी है जीरो है। चलिए हम पी टू पे भी चेक कर लेते हैं।
P two, यानी हमें x की जगह टू रखना है, तो ये आपका क्या हो जाएगा x माइनस वन, ठीक है। फिर आपका कितना है टू प्लस वन, एक्स की जगह हमने क्या रखा टू टू रख दिया, ठीक है। यहाँ पे दो में से एक घटेगा तो यानी एक आ गया, ब्रैकेट का मीन्स क्या होता है गुणा, यहाँ पे कितना दो और एक कितना हो जाएगा तीन, एक का गुणा तीन से होगा तो यानी मान कितना आ जाएगा तीन। तो यानी अगर इस बहुपद के अंदर हम दो रखते हैं, इस बहुपद के अंदर जो चर एक्स है इसकी जगह अगर हम दो रखते हैं तो हमें वैल्यू कितनी प्राप्त होती है तीन प्राप्त होती है। तो ये दोस्तों आपका क्वेश्चन सेकंड का क्वेश्चन चार हो गए, ठीक है। इस प्रकार दोस्तों हमने जो अपनी एक्सरसाइज 2.2 है इसके फर्स्ट दो क्वेश्चन हमने सोल्व कर लिए। आगे के जो आपके क्वेश्चन नंबर तीन और चार है ना दोस्तों, एक आपके छोटे से कॉन्सेप्ट पे आधारित है, तो नेक्स्ट क्लास में वो कॉन्सेप्ट भी कर लेंगे, साथ ही तीन नंबर और जो चार नंबर के क्वेश्चन आंसर है वो भी हम सोल्व कर लेंगे। तो जो नेक्स्ट आपके तीन नंबर और चार नंबर क्वेश्चन है वो इंपॉर्टेंट रहेंगे। ये तो दोस्तों आपको काफ़ी ईजी क्वेश्चन है क्योंकि डायरेक्ट इसमें उनकी वैल्यू रखनी है, ठीक है। तो आप मेरे ख्याल से आपको इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर आपका कोई भी डाउट है, कोई भी सवाल और सुझाव है तो आप हमें कमेंट है वो जरूर कर सकते हैं। मुझे उम्मीद रहेगी कि आज की क्लास आपको पसंद आई होगी, आपके लिए हेल्प रही होगी, तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर आप ज़रूर कर देना, ठीक है। फिर मुलाकात होगी इसी प्रकार एक और बेहतरीन क्लास के साथ। तब तक आप हंसते रहना, मुस्कुराते रहना, देखते रहना जॉब विद पीडी। जय हिंद, जय भारत।